गुबरैले को इंग्लिश में dung beetle कहा जाता है। beetle इंसेक्टा ग्रुप का प्राणी है। यह आर्थ्रोपोडा यूनियन का सदस्य है। पृथ्वी पर पाए जाने वाली इंसेक्ट स्पीसीज में लगभग चालीस परसेंट beetle हैं। विश्व भर में beetle की लगभग तीन से आठ मिलियन स्पीसीज पाई जाती हैं। beetle वर्सेटाइल होते हैं जो अंटार्कटिका को छोड़कर लगभग हर जगह पाए जाते हैं। beetle पृथ्वी पर लगभग दो सौ सत्तर मिलियन वर्षों से हैं। इनका जीवन काल एक वर्ष का होता है। beetle लगभग सभी तरह के एनवायरनमेंट में पाए जाते हैं और beetle आमतौर पर जहां रहते हैं वहीं पर खाते हैं। यह ज्यादातर गोबर पर निर्भर रहते हैं। इनकी सूंघने की क्षमता बहुत ही तेज होती है। यह दो किलोमीटर दूर से गोबर को सूंघने की क्षमता रखता है। beetle अच्छी तरह से देख नहीं सकते। यह साउंड्स और वाइब्रेशन के जरिए कम्युनिकेट करते हैं। बीटल्स का शरीर तीन हिस्सों में डिवाइड होता है, जिसमें हेड, थोरेक्स और एब्डोमेन होता है। इसके अलावा इनमें छह पैर पाए जाते हैं जिन पर कांटेदार हुक पाए जाते हैं। बीटल्स का शरीर एक बाहरी आवरण से ढका रहता है जो बहुत हार्ड होता है। beetle के सिर पर ही उसकी आंखें पाई जाती हैं और इनमें दो जोड़ी पंख पाए जाते हैं। कुछ बीटल्स में तो एक सींग भी पाई जाती है। बीटल्स साइज में छोटे बड़े दोनों होते हैं। सबसे छोटे beetle एक मिलीमीटर से भी कम लंबे हो सकते हैं। इनमें से सबसे छोटी प्रजाति रफलेड आंट beetle है, जिसकी लंबाई केवल ज़ीरो पॉइंट दो पाँच मिलीमीटर है और वजन सिर्फ ज़ीरो पॉइंट चार मिलीग्राम है। अब तक लंबाई में सबसे बड़ा beetle साउथ अमेरिका में पाया गया है। एडल्ट beetle अपने खाने को निगलने से पहले खाने को अच्छी तरह से चबाते हैं, लेकिन सभी कीड़े ऐसा नहीं करते। एडल्ट beetle के जबड़ों में माउथ पीस होते हैं जो केवल खाना चबाने के लिए ही बने हैं। beetle पेड़ पौधों को खाते हैं, लेकिन कुछ beetle छोटे छोटे कीड़े मकोड़ों का शिकार करते हैं। beetle ध्वनियां उत्पन्न करते हैं और साउंड्स और वाइब्रेशन के जरिए ही कम्युनिकेट करते हैं। डेथ वॉच नाम का एक beetle अपने सिर को लकड़ी की एक सुरंग वाली दीवार से टकराते हैं, जिससे तेज आवाज होती है। एक प्रकार के डार्क कलर beetle अपने पेट को जमीन पर दबाते हैं। बीटल्स के लाइफ साइकिल के चार अलग अलग स्टेप है: एग्स, लार्वा, निम्फ और एडल्ट। आपने अक्सर beetle को गोबर के छोटे छोटे गोले बनाकर उसको पिछले पैरों से धक्का देते हुए तो जरूर देखा होगा। यह इन गोलों के अंदर ही अपने अंडे देते हैं। फीमेल beetle एक बार में सैकड़ों अंडे दे सकती है, जो छोटे छोटे सफेद और पीले रंग के होते हैं। beetle अपने अंडे सड़ी गली पत्तियों, लकड़ियों या गोबर में देते हैं। अंडों से लार्वा निकलते ही यह खाने पर टूट पड़ते हैं, क्योंकि इनके अंदर बहुत ही ज्यादा भूख होती है। यह लार्वा लकड़ी में पाए जाने वाले सेलुलोज को ही खा जाते हैं। जैसे जैसे लार्वा बढ़ने लगते हैं तो यहाँ पर उनकी लाइफ में सबसे बड़ा चेंज होता है। beetle के लार्वा प्यूपा में बदल जाते हैं और बीस से तीस दिनों बाद एडल्ट beetle में कन्वर्ट हो जाते हैं। यह beetle की लाइफ साइकिल की लास्ट स्टेज होती है, जिसके बाद इनके आकार और रंग में काफी चेंज आ जाता है।
बीटल्स किसानों के मित्र होते हैं। यह गोबर के गोले बनाकर उनको जमीन में दबा देते हैं, जिसके कारण जमीन उपजाऊ बनती है और यह खेती के लिए बहुत ही फायदेमंद होती है। लेकिन आज के समय में कीटनाशक और अन्य दवाइयों के इस्तेमाल से इनकी प्रजाति खत्म होने की कगार पर है। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपडेट्स पर बने रहने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।